नमस्कार मैं हूँ राशका बजाज और आप देख रहे हैं जी इन भारत अभी मैं मौझूद हूँ रांची के प्रेस क्लब में जहां पर एक प्रेस वारता का आयोजन किया गया है जिसमें नेतर हट फील्ड फाइरिंग रेंज को रद करने की मांग की गई है आइस सुनते है आज एक बहुत ही सवेदन सील और मानुवे पक्ष इसमें जुड़ा हुआ है इस मुद्दे को लेके आपके समक्ष हम लोग उपस्तित हैं अभी दो दिन पूरवत 2223 तारीकों नितरहट के घने वादियों में जान देंगे लेकिन जमीन नहीं देंगे यह नारा लगतार दो दिनों तक चला है और यह नारा बिगत 28 वरसों से 1994 से सत्यागरा के माद्यम स्याधिवासियों के दवारा यह नारा लगाया जा रहा है नितरहाट फिल्ट फाइरिंग रेंज अस्थागित करो इस निमित यह नारा लगतार लगाया जा रहा है और इसकी वज़ा क्या है नितरहाट फिल्ट फाइरिंग रेंज जो अधिसूचना जारी की गई है उसमें 1471 वर किलोमीटर छेत्र को अधिसूचित किया गया जिसके अंतरगत 245 गाओं चिन्हित किये गया जहांके लाखो आदिवासी बिस्थापित होंगे और इस बिस्थापन से आदिवासियों की अस्मिता परंपरा संस्कृति और जीने का जो मौलिक अधिकार है उसका हनन होगा और ये इसलिए बहुत महत्पूर्ण है जो जीवंत दस्तवेज है भारत का संविधान संविधान के अनुचेद 21 का ये घोर उलंगन है जहां संविधान के अनुचेद 21 में किसी भी व्यक्ति के जीने का और उसके निजिस स्वतंतरता का और गरीमा को सुनिश्चित करता है और उसका ये गोर उलंगन कहीं न कहीं से है मैं एक बात थोड़ा इसपस्ट कर देना शाहता हूँ क्योंकि ये फिल्ड फाइरिंग रेज सेना से जुड़ा हुआ मसला है तो समाने तह चर्चाएं या बहुत सारे एक परसेप्सन बना देता है लोग कि आदिवासी लोग सेना का विरूद कर रहा है मैं आपके इसपस्ट कर दूँ इसी जहां जो अधिसुची छेतर है गुमला कि डुमरी प्रखंड का जारी प्रखंड जो है वहां का वो पहला मर्नो परांत जो सेना का सर्वोच पदक होता है परंबीर चक्र उसे प्रदान किया गया है और अभी हाल की दिनों में कारगी लियुद हुआ उसी अधिसुची छेतर के गुमला से तीन-तीन सेना, सैनिक, अगस्तु सिक्ता जी है बिस्रा मुराओ जी है, बुधर मुंडा जी है जोरों ने अपनी शहाद्यत दी है और आज भी उस छित के असंक लोग सेना में कारगी है तिसले मैं इस बात को कहा कि ये किसी सेना का विरोध नहीं है सुरक्षा हमारी सबसे देश के लिए बहुत आशक है लेकिन जो नीतिया बनाई गई है उसके खिलाफ सरकार की विरुधे आवाज है इसके पूर भी राष्टी विकास में ये जो बाइनिंग छेत्रे कोईला हुआ हुआ लोहा हुआ बॉक्साइट हुआ और साथ ही से इंडिस्ट्राइशन के माध्यम से या इंफ्रास्ट्रक्चर डवलोप करने के लिए ये बड़ी बड़ी जो परियोजनाय बनाई गई है उस्वे सबसे ज़्यादा अरिवासिय उससे बिस्थापित हुए है और मैं इसलिए इस बात को कह रहा हुँ कि समीधान का कहीने कहीं उलंगन हो रहा है क्योंकि ये छेतर पांचवी अनुसूची का छेतर है और पांचवी अनुसूची में जिसमें अस्पस्तिया है ये समीधान में अस्थाई उबबंध है आर्टिकल 370 अस्थाई उबबंध था ये तो अस्थाई उबबंध है इस अस्थाई उबन में सेडूल फाइब में आदिवासियों के संरक्षन, समवर्धन का और पूरा ब्योरा जिसमें दिया गया है और तो और उसमें ये भी प्रधान किया गया है कि कुछ ऐसी चीजें ना करें ऐसी जिसके जिसके कारण जो डिमोग्राफिक प्रोफाइल है और जिसके करते आलिवासि आउट नंबर्ड हो जाएं उनकी संख्या घट ना जाए ये सपस्तिया सेडूल फाइब में किया गया है लेकिन इस परियोजना से जहां लाखों ले डि और उलंगन है और सबसे बड़ी बात है इसमें सेडूल फाइब में गवर्नर महामहिम को जो शवडूल फाइब और सविधार के कस्टोरियन है जिनको ट्राइवल एडवाजरी कॉंसेल जन जाती है सलाकार परिश्ट के बाध्यम से आदिवासियों की परंपरगत जीवन शैली उनकी परंपरा उनकी रूड़ी वादी जो जिसे कहा जाए परंपराय संस्क्रीती जो है उसके प्रोटेक्शन के लिए इस स्पेशल प्राओधान दिये गया है इस परियोजना सुसका भूलंगन हो रहा है और तो और एक तर तो संसद में कानून पास होता है राइट टू फॉरेस्टिक दो हजार चे जिसके तरह ये बोला गया है कि जो कोलोनियल रूल थे जो अपने वेशिक बंद में जो अधिकार थे उसको खत्म करने के बाद जो प्रंपरागत रूफ से सद्यों से जो लोग वह निवास करता है इस जो परंपराएं है उसका भी अधिकार दिया गया है और जो नॉमेडिक ट्राइब है वो वहां के जो फॉरस्ट प्रोड्यूस है उनका भी पुरा अधिकार दिया गया है लेकिन जहां 245 गाउं से अगर बिस थापीत आप कर देंगे तो ये सारे प्रावधानों का कही दिक उलंग हने है है सबसे बड़ी बिडमना तो ये है कि एक तरफ उसी छेतर ने हैं है उसी नेत्रहाट प्लेटो के छेतर में तरकार ने ऐलीफ्र पैट कोरिद씨 और बनाया है और उसी छेत्र में टाइगर प्रोजेक्ट सरकार ने बनाया है अधसुचित किया छेत्र को और उसी नितरहाट के छेत्र में उल्फ संक्शूरी बनाया है वार आप सूच सकते है एक तरफ एलिफाइंट कोरिडोर के माध्यम से हाथियों का संदक्षन वहां किया जा रहा है दूसरी तरफ ट्राइगल प्रोजेट के माध्यम से बागों का संदक्षन किया जा रहा है तीसरी तरफ उ northeast sanctuary के मानधम से भेडियों का संरक्षन किया जा रहा है प्रस्टे यक्स प्रस्टी ये है क्या इस 245 गाओं को जो भिष्थापित किये जा रहे है لاकौ आदिवासियों क्या उन आदिवासियों को जीवन के कीमत हाथी बाग और ये भेडिये जो ज़गली जानमर हैं उससे भी कम है क्या यह बहुत बड़ा यक्स प्रस्ट है आज इसलिए मैंने कहा ये केवल आदिवासियों की बात नहीं है किसी व्यक्ति कि जीने का नैसरगी का अधिकार और संवेदन सिल और मानुविय पहलूश से जुड़ा हुआ है इसलिए आपके माध्यम से आपको इस सारी बाते हैं यहाँ पर हम लोगे ने बतलाने का प्रयास किया और यह बहुत ही गबीर मसला है और जब यहाँ पर इसी क्योंकि पाचविय जो सुचिय और समीधान के किसी भी राज के कस्टोडियन महामहिम राजपाल होते हैं मैं अभी हमारे बरतमान में मुखमंत्री आधरने हमन स्वरेंजी अभी बावलार माननी जो पूर मुखमंत्री हैं बंधू तिर्की जी और मैं और पूरे डेलिगेट्स केंद्य जन संगर्स मोर्चा और वहां के लोग हम लोगों ने राजपावन के समक्ष धरना दिया प्रदर्वसंद किया सवयधानिक तरीकों से और एक सिस्ट मंडल ले जाके हम लोगों ने फिल्ड फाइरिंग रेंज रद करो इसका घ्यापल भी दिया लेकिन इसके बाद करोना का काल आ गया वो उनकी ने हमारे महामहिम राजपाल महोदय आ गया हम लोगों की चिंता ये है कि 11 मैं 2022 को ये ये परियोजना समाप्त होन वाली है लेकिन इसके पूर्वी 2002 में ये परियोजना समाप्त होना रही थी लेकिन उस समय बिहार सरकार ने 1999 में ही इसको विस्तार दे दिया हमारे पास समय बहुत कम है फिर से अगर ये विस्तार दे देती है तो 245 गाओं के 1471 वर किलो मीटर के आदिवासियों का विस्तापन का जो दंस छेलना पड़ेगा और दंस ही नहीं छेलना पड़ेगा और सरकार के सव्वेधानिक प्रोधानों का जो घोर उलंगन जो विडंबना जो विरदवास है इसलिए आपके माध्यम से हम लोगों ने ये सारी चीजे पब्लिक डोमेन मे लाने के प्रयास किया है और अभी 2223 तारीक को हमारे किसान आंदोलन के राकेश टिकेट जी माले के वानिये विरायक विरोज सींग जी मैं स्वेम हम लोगों ने सारे लोगों ने और बहुत सारे सोचल अलेक्टिविस्ट लोग थे वो वहाँ पे थे और वहाँ पे 245 गाउ है तो ग्रामसभा के प्रधान वहां ग्रामसभा में पारित किया गया है और अहिंसक तरीके से सत्याग्रह और संकल्प लिया गया है कि अप्रेल में वो पैदल मार्च करते हुए वही नितहाट के वादियों से पैदल मार्च करते हुए माह महीम के पास आएंगे सरकार के प अधिवासियोgon का और भी वहां निमासी है जो वहां रिदर ही उनके जीने का रिखायक और कि फ्राइब ना हो सके मुझा हो यही हमारा प्रयास है इसलिए इस निमित आपको समक्षार से रखा है भर बहुत-बहुत धिन्यquin तो आपने सुना की इस प्रेश वारता में क्या कहा गया जीन भारत के लिए रांची से वीडियो जर्नलिस्ट सोनु पांडे के साथ मेरा आशका बजाज अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना न भूले